अगर आपको भी मार्केट वाली चाट घर में बनानी है, वो भी बहुत आसान तरीके से और कम टाइम में, तो आप ये वीडियो देखने के बाद एक बार ये रेसिपी करें।
तो फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी और मेरी मेहनत आपको ज़रा सी भी पसंद आई तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमें यहाँ पे ले लेनी है मटर। ये सूखी वाली मटर है, इसे हमने एक रात पहले पानी में भिगो कर रख दिया था और अभी इसका दो से तीन बार हम पानी चेंज कर चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से वॉश करके प्रेशर कुकर में डाल देंगे, साथ में डाल देंगे आलू। तो यहाँ पे पाँच से छः मैं आलू डाल रही हूँ, साथ में नमक और इसके बाद पानी। पानी जो है वो हमें केवल इतना डालना है कि आलू और मटर अच्छे से डूब जाए, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। अब हम इसमें आठ से दस सीटी लगा लेंगे। फ्लेम को हाई करके हम प्रेशर कुकर बंद कर देंगे और सीटी आने का वेट करेंगे जब तक हम चटनी तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। इसके लिए हमने इमली को आधे घंटे पहले पानी में भिगो कर रखा था। गर्म पानी में भिगोना, जब तब जो इमली है उसे अच्छे से मैश कर लेना है, उसका जो बीज है बीज का वो आपको निकाल देना है। तो यहाँ पे इमली का पल्प तैयार है। अब हम एक पैन में आधा कटोरी पानी ले लेंगे, इसमें चीनी डाल देंगे, साथ में डाल रही हूँ मैं नमक। नमक बहुत कम डालना है। धनिया पाउडर एक चम्मच, इसके साथ ही लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालने के बाद अच्छे से मिला लेंगे। इतने ही मसाले डालने हैं और अच्छे से बॉईल आने देना है। जब इसमें एकदम बढ़िया से बॉईल आ जाएगा, थोड़ी सी चीनी जो है वो पानी को गाढ़ा करना स्टार्ट कर देगी, तब हम इसमें इमली का पल्प डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसे एक से दो मिनट हम पका लेंगे। जब इसमें बढ़िया सी शाइन आ जाएगी बस, तब हम गैस को बंद कर देंगे और हमारी खट्टी मीठी चटनी बनके एकदम तैयार। तो ये देखिए आप बढ़िया सी शाइन आ गई है ऊपर, देख सकते हैं। इसका मतलब कि हमारी जो चटनी है बनके एकदम तैयार है। गैस को बंद कर देते हैं और चटनी को एक कटोरी में हम निकाल लेंगे। अब हम बनाएंगे तीखी चटनी। इसके लिए धनिया पत्ता, साथ में पुदीना, एक टमाटर, दो हरी मिर्च डाल देंगे। इसके साथ ही दही डाल रही हूँ मैं। इससे जो हमारी चटनी है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ बनेगी और कलर भी काफ़ी अच्छा आएगा। साथ में डाल रही हूँ नमक। इसके बाद हम इसे अच्छे से पीस लेंगे और यहाँ पे हमारी जो हरी तीखी चटनी है वो भी बनके तैयार है। ये देखिए आप, एकदम परफेक्ट स्मूथ बनाई है हमने, ज़्यादा हमने पतला नहीं किया इसे, थोड़ा सा थिक रखा है ये देखिए। और यहाँ पे ये देखिए आप, प्रेशर कुकर जो है उसका प्रेशर निकल चुका है, अच्छे से सीटी आ चुकी है। अब हम आलू जो है वो निकाल के अलग कर लेंगे और थोड़े से आलू इसमें डले रहने देंगे और मैश कर लेंगे। आलू के छिलके आपको निकाल देने हैं। और यहाँ पे हमारी मटर और आलू अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम एक कढ़ाई में ऑयल को गर्म कर लेंगे। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा राई, साथ में जीरा और इसके बाद प्याज। प्याज जो है वो बारीक कटा हुआ यूज करना है। अब हम मटर को अच्छे से बघार लगाएंगे। इसके लिए हमें प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाना है। बाद में टमाटर, हरी मिर्च डाल दें, साथ में नमक डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लास्ट में लाल मिर्ची पाउडर। बस इतना ही हमें मसालों का यूज़ करना है, ज़्यादा मसाले इसमें नहीं लगेंगे।
एक दो मिनट के लिए टमाटर को सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बाद में हम इसमें जो चाट है वो डाल देंगे। ये देखिए, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा, अगर आपको पतली चाट पसंद है तो कंसिस्टेंसी एडजस्ट करते हुए आप पानी को गर्म करें, थोड़ा सा उसमें नमक डालें और वो ऐड कर दें। उससे ये थोड़ी सी कंसिस्टेंसी जो है वो पतली हो जाएगी। अब हम टिक्की बनाएँगे। इसके लिए आलू ले लेंगे, उसमें प्याज डाल देंगे, साथ में नमक, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च। और अब हम आलू को अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहें तो ब्रेड क्रम्स भी डाल सकते हैं या फिर चावल का आटा डाल सकते हैं अगर आपको ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी करनी है तो। और बाद में इसे डीप फ्राई करें। मैं डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, इसीलिए मैंने इसमें ना ही चावल का आटा मिलाया और ना ही ब्रेड क्रम्स। अच्छे से इसकी इस तरीके से हम फ्लैट बॉल बना लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल जैसे कि टिक्की रहती है वैसे बिल्कुल शेप देते जाएँगे और इन्हें निकाल के एक प्लेट में हम रखते जाएँगे। तो यहाँ पे हमारी आलू टिक्की तैयार है। एक पैन ले लेंगे, उसमें हम अच्छे से ऑयल को गर्म करेंगे। जैसे ही ऑयल गर्म हो जाएगा हम एक एक करके सारी टिक्की इसमें रख देंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं। आप अगर डीप फ्राई कर रहे हैं तो इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला लें और बाद में डीप फ्राई करें। दबाते हुए अच्छे से हम दोनों साइड इन्हें सेक लेंगे पाँच से छः मिनट। ऐसे अगर आप अच्छे से सेकेंगे तब ये टिक्की भी काफ़ी क्रिस्पी बनेगी और इसका टेस्ट भी चाट के साथ बहुत अच्छा आता है। और यहाँ पे आलू टिक्की बनके तैयार है। ये देखिए बहुत बढ़िया सा कलर आ गया है। इन्हें अब हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो यहाँ पे हमारी आलू टिक्की तैयार है, चटनी भी तैयार है और चाट भी तैयार है। तो चलिए अब हम प्लेटिंग कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे आलू टिक्की रखेंगे। ये देखिए, ऊपर से डालेंगे हमारी मटर की चाट। आपको जितनी चाट पसंद है उस हिसाब से आप इसे डालें और बाद में हम इसमें डालेंगे दही। जो दही है उसमें थोड़ी सी चीनी और नमक और हल्का सा जीरा पाउडर मिलाना है बस। फिर आपका दही एकदम तैयार हो जाएगा। हरी चटनी, मीठी चटनी डाल देंगे और थोड़े से टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, पापड़ी रख दें साइड में और एक पापड़ी में तोड़ के भी डालूं, इससे क्रंच आएगा। अगर आपके घर में पापड़ी नहीं है तो आप यहाँ पे थोड़े से सेव डाल सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी aloo tikki chaat बनके बिल्कुल तैयार है। तो लग रही है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी। आप एक बार अपने घर में ये ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत पसंद आएगी। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए गुड बाय।